राजस्थान की बहुत चर्चित ias tina dabi हाल ही में बाड़मेर की कलेक्टर बनी। वही कलेक्टर की कुर्सी संभाल कर tina dabi फिर सुर्खियों में। इस दौरान उन्होंने जिला अस्पताल में रोगी के साथ आई महिला रिश्तेदार के साथ छेड़छाड़ करने के मामले में आरोपी नर्सिंग कर्मी पर बड़ा action दिखाया है। कलेक्टर tina dabi के मामला संज्ञान में आने पर आरोपी नर्सिंग कर्मी को तुरंत एपीओ कर दिया गया। इस मामले में अस्पताल प्रशासन पर आरोप है कि मामले को रफा दफा करने के प्रयास किया गया, लेकिन कलेक्टर ने हस्तक्षेप किया तो ये कार्रवाई हुई। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल 18 सितंबर को बाड़मेर के जिला अस्पताल में महिला रोगी जो अपने सीजेरियन के बाद टाके खुलवाने के लिए अस्पताल आई, उसके साथ उसकी एक महिला रिश्तेदार भी थी। आरोप है कि अस्पताल में कमरा नंबर 15 एमओटी में तैनात एक मेल नर्सिंग कर्मी ने महिला के साथ छेड़छाड़ कर बदसलूकी की। इस मामले में परिजनों ने अस्पताल में जमकर हंगामा किया। अस्पताल प्रशासन ने भी बात को दबाने का प्रयास किया। इस दौरान आरोपी नर्सिंग कर्मी को केवल नंबर 15 से हटाकर खानापूर्ति की गई। इस मामले में पीड़िता महिला का आरोप है कि कमरा नंबर 15 में कार्यरत नर्सिंग कर्मी ने उसका हाथ पकड़ा और छेड़छाड़ की। इस पर पीड़िता ने जब इसका विरोध किया तो नर्सिंग कर्मी ने उसके साथ गाली गलौज कर कमरे से बाहर निकाल दिया। इस मामले में परिजनों ने हंगामा करते हुए अस्पताल प्रशासन को लिखित में शिकायत भी दी, लेकिन अस्पताल प्रशासन ने इस मामले को दबाने का पूरा प्रयास किया। केवल नर्सिंग कर्मी को कमरा नंबर 15 से हटा दिया। महिला के साथ छेड़छाड़ और बदसलूकी की घटना को लेकर परिजनों ने अस्पताल में जमकर हंगामा किया। इस दौरान अस्पताल के प्रशासन ने भी नर्सिंग कर्मी का बचाव करते हुए बेतुका तर्क दिया। बाद में जब ये मामला जिला कलेक्टर tina dabi तक पहुंचा, उन्होंने मामले को गंभीरता से लेते हुए आरोपी नर्सिंग कर्मी को एपीओ करवा दिया। इसको लेकर उन्होंने मामले की जांच करने के निर्देश भी दिए। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।